हाय फ्रेंड्स, हम आपको आज फिर एक सुंदर सा Top लेके आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने दो फैब्रिक का यूज किया है, Jorjet और कॉटन का। तो हम इसकी मार्किंग कर लेते हैं पहले। ये मैंने फोर फोल्ड में कपड़ा रख लिया है पहले। इससे हम पहले जो हमें लेंथ लेनी है अपने Top की, हम उस मार्क करके पहले वो ले लेते हैं। तो मुझे इसकी ट्वेंटी एट रखनी है, तो मैं थर्टी पर मार्क करके इसको कट कर लूँगी। ये मैं थर्टी पर मार्क करके इसको कट कर लूँगी। जो हमने मार्क की है उस पर सीधी लाइन ड्रॉ करके उसको हम कट करेंगे, जिससे हमारा कपड़ा बिल्कुल सीधा कटे। ये हमने अभी अपनी जो हमारे Top की लेंथ रखनी है केवल वो काटी है। हम पहले इसका फ्रंट पार्ट का बैक पार्ट काटेंगे। तो ये मैंने एक इसमें से एक कपड़ा ले लिया है ए बैक पार्ट काटने के लिए। उसको मैं डबल फोल्ड में रखूँगी। इसकी चौड़ाई हमें लगभग, ये हम इसको पहले नाप लेते हैं कितनी चौड़ाई लेनी है इसकी। इसमें से जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचेगा वो हमारी स्लिप के लिए यूज होगा। तो इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग ये फिफ्टीन है और लेंथ हमने पहले ले ली थी। हम कपड़े को अच्छे से बिछा लेंगे। हम इसकी मार्किंग करेंगे। मार्किंग इसकी Top वो kurti की तरह ही होती है, जैसे हम kurti की मा, मार्किंग करके कटिंग करते हैं एलाइन kurti की, उसी टाइप से ये मैं तीन पर मार्क करती हूँ पहले। आ, ये हमारे नेक की नेक के लिए है। इसके बाद में शोल्डर का, जैसे हमारा शोल्डर चौदह है तो उसका हाफ लेते हैं हम तीरे के लिए। तो ये हम मैंने सात पर मार्क किया हुआ है। इसको आधा इंच डीप कर देंगे इस टाइप से। ये अब यहाँ से हम लगभग सात पर एक मार्क करेंगे जो हमारे, और एक सात पर और हम अगला करेंगे। ये हमारी कमर के लिए है, पहला चेस्ट के लिए था, अगला कमर के लिए है। ये हमने दो लाइन ड्रॉ कर ली है, कम कमर की एक चेस्ट की। इसके बाद हम एक साढ़े छः पर मार्क करेंगे, ये हमारा शोल्डर के लिए है। और इसके बाद हमें जो अपनी फिटिंग लेनी है, ये थर्टी सिक्स का बना रही हूँ मैं, तो मैं नौ पर मार्क कर दूँगी। कमर मुझे थर्टी टू चाहिए तो ये मैं आठ पर मार्क करूँगी। और इसके बाद सात पर एक हम और लेते हैं हिप हिप साइज़ के लिए। तो ये मैं साढ़े नौ पर मार्क करूँगी और इस टाइप से हम इसको ज्वाइन कर देंगे। और यहाँ से हम इसको सीधा तिरछा लास्ट तक कर देंगे, फुल लेंथ तक कर देंगे। कमर से ये तिरछा शेप दिया हुआ है। ये हम शोल्डर की लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये हम आधा इंच डाउन लेते हैं शोल्डर और ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम अपनी सिलाई और मार्जिन के लिए और इसको भी मिला देंगे। इसको शोल्डर का हम शेप दे देंगे अब इस टाइप से। ये हमने अब हम नेक अपना काट लेते हैं। ये लगभग हम रखेंगे इसकी तीन इंच के करीब रखेंगे ये हम अपना। इसको थोड़ा सा राउंड शेप का दे देंगे। बैक नेक मैंने तीन इंच का रखा हुआ है। इसके बाद हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है। हम इसकी कटिंग कर लेंगे अब। हम इसके नीचे दो इंच पर एक मार्क करेंगे और इसको थोड़ा राउंड शेप दे देंगे, जिससे हमारा ये नीचे से जो ये बॉटम पार्ट है टॉप का, तो इसको हल्का सा जो हमने मार्क किया है उसको इस टाइप से राउंड कर देंगे, जिससे ये कॉर्नर नहीं निकलते। ये हमारी बैक पार्ट की कटिंग हो गई है। हम इसके ऊपर हमने Jorjet का यूज़ किया है तो हम इसको भी कट कर लेते हैं। इसको मैं डबल फोल्ड में, Jorjet को डबल फोल्ड में रखेंगे इस टाइप से। और इसके ऊपर जो हमने अपना बैक पार्ट की कटिंग की थी उसको रखेंगे। और Jorjet जो है वो हमने ये हम कॉटन के ऊपर डालेंगे, इसको दो इंच हमने छोटा रखा हुआ है, तो हम इसको यहाँ से लगभग जैसे तीन इंच छोटा रखा हुआ है हमने, तो हम यहाँ पे एक मार्क करेंगे इस टाइप से और इसको इस टाइप से उसको जो हमने मार्क किया था उसको थोड़ा नीचे कर देंगे, जिससे हमारा Jorjet छोटा ही कटे। हम अच्छे से Jorjet के ऊपर अपने कटे हुए पार्ट को जमा लेंगे और इसको टच पिन से इसमें अटैच कर देंगे, जिससे कटिंग करते टाइम कोई दिक्कत ना हो, कपड़ा कहीं खिसके नहीं। हमने इसमें टच पिन से इसको अटैच कर लिया है पूरा इस टाइप से। अब हम सेम जैसा हमने बैक पार्ट काटा था उसी को रखकर हम अपनी Jorjet की कटिंग कर लेंगे। ये वैसे ही कटना है जैसा हमने अपना बैक का पार्ट काटा था, बस ये तीन इंच छोटा है और इसमें भी हम नीचे से वो उस, उसी टाइप से दो इंच का मार्क करके और राउंड शेप दे देंगे इस टाइप से। इसको हम राउंड शेप में कट कर देंगे। ये हमने इसको कट कर दिया। अब हमारे बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। ये हमारे बैक पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। ये इसके Jorjet और कॉटन है। अब हम अपने फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। इसमें पहले ही हम कॉटन काटेंगे जैसे हमने बैक पार्ट काटा था। इसको हम डबल फोल्ड में रख लेंगे। इसकी जो चौड़ाई ली है तो इसकी जो फुल लेंथ चौड़ाई थी हमने वो पूरी ले ली है। अब सेम उसी टाइप से हम यहाँ पर तीन पर मार्क करेंगे। ये नेक के लिए, सात पर शोल्डर के लिए, सात पर शोल्डर के लिए आधा इंच डीप देंगे और इस टाइप से ये हम सात पर हमने अपनी चेस्ट की मार्क की मार्किंग की हुई है। इसके बाद हम जैसे हमने पिछले पार्ट की कटिंग की थी यहाँ तक उसी टाइप से कटिंग होगी, जो हमारी फिटिंग की मार्किंग होगी इस टाइप से। यहाँ से हम शोल्डर को शेप दे देंगे और इसको हम आधा इंच अंदर की तरफ शेप देते हैं। इसका नेक हम पाँच इंच का रखेंगे इस टाइप से। ये राउंड वो नेक का भी हो गया। इसके बाद हम इसकी जो कटिंग करेंगे वो हम सीधा यहाँ से तिरछा शेप देते हुए लास्ट तक इसको दे देंगे, लास्ट तक मार्किंग कर देंगे। ये हम इस टाइप से हम इसको पूरा सीधा इसमें भी हम लास्ट में थोड़ा दो इंच का राउंड शेप दे देंगे देंगे और इसको हम अब कट कर लेते हैं। कट करने के बाद हम दिखाते हैं, इसका बॉटम पार्ट नहीं दिख रहा है अभी। ये देखिए, इसको भी हम दो इंच पर इस टाइप से जैसे हमने बैक पार्ट में दिया था। अब हम Jorjet की कटिंग करेंगे, इसको भी हम सेम वैसे ही जमाएँगे। Jorjet को डबल फोल्ड करके कॉटन कॉटन के कपड़े को अटैच कर लेंगे, नीचे से तीन इंच छोटा रखेंगे। इसका बॉटम पार्ट जो Jorjet का तीन इंच छोटा रहेगा, इसको अच्छे से हम टच पिन से अटैच कर कर और इसको कट कर देंगे। इसका भी हम नीचे से दो इंच का मार्क करके और राउंड में हल्का सा शेप दे देंगे। ये हमारे फ्रंट पार्ट की भी कटिंग हो गई है। हम इसको पूरा ओपन कर लेंगे और ऊपर इसके Jorjet जमाएँगे। Jorjet को हम टच पिन से, पुश पिन से इसको पूरी अच्छे से जमा देंगे, जिससे हम, हमारा कपड़ा खिसके नहीं। इस टाइप से सब, सभी जगह जहाँ से हमें लगता है कि ये Jorjet खिसक रहा है, हम वहाँ पर टच पिन अटैच कर देंगे इसमें। ये हमने इसको टच पिन से पूरा अटैच कर लिया है ऊपर से, जिससे हम अब इस पर सिलाई करेंगे तो हमारा Jorjet खिसकेगा नहीं इस टाइप से।
अब हम अपने जो शोल्डर से ये आर्म होल है, यहाँ से हम इसको हम अच्छे से लगा लेंगे कपड़ा। यहाँ पर हम सात पर एक मार्किंग करेंगे, जो हमारी कमर की फिटिंग की मार्किंग रहती है। सात पर मार्क करेंगे और एक सात पर मार्क करने के बाद इस टाइप से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे हम। ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है और इसमें इस टाइप से प्लेट्स देंगे। ये हम छोटे-छोटे टक्स टाइप का कर देंगे इसमें। ये हम लगभग ये चार प्लेट्स इस तरफ आएंगी और सेम ऐसे ही हम दूसरी साइड भी करेंगे। इस पर भी हम जो अपना शोल्डर है उसे सात पर मार्क करेंगे। जो हमारी कमर की मार्किंग रहती है वहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ये लाइन छः इंच की लाइन ड्रॉ की है हमने आगे तक। इस पर भी हम छोटी-छोटी प्लेट्स लगाएंगे इस टाइप से। ये हमने, ये हमें दोनों साइड चार प्लेट लगानी है। तो आप अपनी फिटिंग जैसी आप फिटिंग ले पहनते हैं, लूज़ पहनते हैं तो आप तीन प्लेट्स लगाएं और फिटिंग में पहनते हैं तो चार प्लेट्स लगा लें दोनों तरफ। ये मैंने दोनों साइड टक्स बना लिए हैं। हम इसको, हम इसकी ये स्लीव कटिंग कर लेते हैं। स्लीव की जो लेंथ रखनी है हमें सेवनटीन रखनी है, तो हम इसको कट कर लेते हैं। स्लीव की कटिंग आ, मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ, तो आप देख सकते हैं, इसलिए मैं जल्दी से काट लेती हूँ। इसकी लेंथ हमने सेवनटीन रखी है। जो स्लीव की हम चौड़ाई लेते हैं वो अपने आर्म होल से दो इंच ज़्यादा लेते हैं, तो इस टाइप से ये मैंने नौ ली है इसकी चौड़ाई और हम मार्क करके इसको कट कर लेंगे। जो हम अपनी फिटिंग लेनी है हमें उसकी हम गोलाई लेके यहाँ पर मार्क कर देंगे। ये मैंने सात इंच ली हुई है, छः में फिटिंग रखनी है, एक इंच लूजिंग के लिए लिया है। इस टाइप से हम स्लीव की जो कफ की लेंथ रहती है उसको लेते हैं। ये एक पट्टी लगभग चार इंच चौड़ी और जो हमारी लास्ट में हमने जो सात इंच ली थी चौदह इंच लंबी एक पट्टी काट लेंगे जिसके हम कफ लगाएंगे स्लीव में नीचे। ये हमने स्लीव काट ली है। हम Top में पाइपिंग का यूज़ करेंगे, तो इसके लिए हम तिरछी पट्टी काट लेंगे बचे हुए कपड़े में से।
जो क्रॉस कपड़ा रहता है वहाँ उस टाइप से पट्टी काटते हैं जिससे ये कपड़ा स्ट्रेच होता है और जब हम पाइपिंग लगाते हैं गले में तो किसी प्रकार की शल नहीं आती उसमें। ये हम इस टाइप से क्रॉस इस टाइप से ये कपड़ा स्ट्रेच होता है अगर हम इसको क्रॉसिंग में काटते हैं तो। ये हमारी सारी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम इसको सिलाई कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ये बैक पार्ट है, स्लीव है और पट्टी। बस हम सिलाई करते हैं। सबसे पहले जो हमने टच पिन अपने जो भी ये प्लेट्स लगाई थी, यहाँ पर जैसे हमने टच पिन लगाई थी, लाइन ड्रॉ की थी, उसी लाइन पर हम सिलाई कर देंगे। इसमें सबसे पहले एक सिलाई करेंगे इसमें हम। ये हमने एक जो हमने लाइन ड्रॉ की थी इसमें उस पर ही हम सिलाई कर देंगे, जिससे जो हमने टच पिन का यूज किया था उनको निकाल देंगे। ये हमारी प्लेट्स सिलाई से जम जाएंगी। ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है और हमारी प्लेट्स सिलाई से जम गई हैं। अब जिस टाइप से ये प्लेट्स बनी हुई हैं हम इनके ऊपर टॉप सिन मशीन या प्रेस मशीन लगाएंगे, जिससे ये और ये सब जहाँ हमने सिलाई लगाई है वहाँ तक ही लगाएंगे, नीचे तक नहीं लगाएंगे ये सिलाई। जो बीच में लाइन ड्रॉ की थी हमने वहाँ तक ही ये प्लेट्स के ऊपर सिलाई लगाएंगे। टॉप जैसे हम प्रेस मशीन या टॉप सिन मशीन लगाते हैं उस टाइप से इसके ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। आधे से ही हमें इसको टर्न ले लेना है। जो हमारी प्लेट्स तो नीचे तक आ रही है तो हमें वहाँ तक ये सिलाई नहीं करनी है। इस टाइप से जो ऊपर की साइड है हम उस पर इन प्लेट्स पर सिलाई लगाते जाएंगे। मैं आपको दिखाती हूँ। ये हमारी ये सभी प्लेट्स पर हमने प्रेस मशीन लगा दी है। ये देखिए ऊपर की तरफ हमने सभी में सिलाई लगा दी है। सेम ऐसे ही हम दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगे। पहले हम सीधी सिलाई लगाएंगे जो हमने लाइन ड्रॉ की थी उसमें, और हम इसके ऊपर भी ऊपर के साइड जो हमने टक्स बनाए हुए थे उन पर प्रेस मशीन लगा देंगे।
ये हमने दोनों तरफ जो प्लेट्स लगाई थी उनके ऊपर सिलाई लगा ली है इस टाइप से। इस टाइप से ये देखिए, ये हमने सिलाई लगा ली है, सिर्फ ऊपर की तरफ ही लगाई है सिलाई, और ये हमने दोनों साइड सेम ऐसे ही सिलाई कर ली है। हमने जो इसके गले के लिए पट्टी काटी थी उस, उससे हम इसमें पाइपिंग कर देंगे। इस टाइप से हम इसको डबल फोल्ड करेंगे और इसके बाद इसको हम ऊपर से कट कर देंगे, फिर सीधा करेंगे। पहले डबल फोल्ड करेंगे, इसके बाद हम सीधा करेंगे और इसको उल्टे तरफ से इस टाइप से रख के, जो हमारा नेक का बैक साइड है उस पर रख के और सीधे हम सिलाई करते जाएंगे। इसमें हम जो हमने पट्टी अपनी लगा रहे हैं उसको थोड़ा खींच कर लगाएंगे, गले पर बिल्कुल प्रेशर नहीं लगाएंगे कि गला खींचे। इसमें हम केवल पट्टी को खींचते जाएंगे हल्के से और इस टाइप से सिलाई करते जाएंगे। ये हम, ये आप बिल्कुल आराम से लगाइए इसमें सिलाई कि हमारी इसमें फिनिशिंग आए। ये हमने सिलाई कर ली है एक साइड से। हम इसको इस टाइप से आगे की तरफ पलटेंगे और इसमें सिलाई लगाते जाएंगे इस टाइप से इसमें हम सिलाई करते जाएंगे। ये मोटी पाइपिंग है, जैसे टी शर्ट में रहती है उस टाइप से। इसको हम पलट के और आराम से सिलाई लगाते जाएंगे। इसे सिलाई करते टाइम कपड़े को खींचेंगे नहीं। ये देखिए, ये हमारी फ्रंट नेक बन गया है। सेम ऐसे ही हम इसका बैक का नेक रेडी कर लेंगे। ऐसे ही इस पर अब Jorjet को टच पिन से इसमें अटैच कर देंगे, जिससे सिलाई करते टाइम Jorjet नहीं खिसके।
और हमने जो पट्टी काटी थी, दो पट्टी काटी थी हमने, तो इसमें हम जैसे हमने फ्रंट का नेक बनाया था सेम वैसे ही हम बैक नेक बना लेंगे। इस टाइप से पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे, उसको फिर फोल्ड करने के बाद कट करेंगे और बैक साइड से लगाना चालू करेंगे। हम पट्टी को लगाते टाइम पट्टी को खींचते जाएंगे और गले को आराम से सिलाई करते जाएंगे गले के ऊपर। इस टाइप से हम सिलाई लगा के एक्स्ट्रा पट्टी को कट करके अलग कर देंगे और फिर इसको फ्रंट में इस टाइप से मोड़ के सिलाई करेंगे। जैसे हमने फ्रंट नेक बनाया था वैसे ही बनाना है हमें इसको। ये बैक का नेक भी बन गया है। अब हम दोनों के शोल्डर अटैच कर लेंगे। दोनों साइड के शोल्डर को हम अटैच कर लेंगे आपस में। इस टाइप से हमारे शोल्डर अटैच हो गए हैं। अब हम इसमें ये हम स्लीव लगाएंगे। पहले हम स्लीव अपनी रेडी कर लेंगे बनाकर। ये हमने स्लीव की जो कटिंग की थी वो है, और जो हमने पट्टी काटी थी हम इसको इसमें पहले लगा लेंगे। हम इसमें ये इस पट्टी को कफ की तरह यूज करेंगे इसमें। तो ये हम डबल फोल्ड करेंगे। इसका जो फ्रंट वाला पार्ट है, मतलब इस तरफ Print है हमारा, हम उसको उस साइड से डबल फोल्ड करेंगे और ये बैक साइड से इसको अटैच कर लेंगे। इस स्लीव का जो बैक हिस्सा है उस तरफ से हमने किया है और इसको इस टाइप से फोल्ड करके एक सिलाई हम इसमें लगा देंगे नीचे से। ये ऐसा लगेगा जैसे हम कफ फोल्ड किए रहते हैं स्लीव के, इस टाइप से। ये एक बीच में हम हल्की सी सिलाई कर देंगे जिससे ये हमारा बाहर की तरफ ना जाए।
ये हमारी स्लीव रेडी हो गई है। सेम ऐसे ही हम दूसरी स्लीव भी रेडी कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ये बैक हिस्सा है। हम इसको स्लीव को अटैच करेंगे इसमें। जो हमने सेंटर में कट लगाया था उसको शोल्डर के जॉइंट पर रखेंगे इस टाइप से और हम सिलाई स्टार्ट कर देंगे। पहले हम एक साइड सिलाई करते जाएंगे इस टाइप से। और हम शोल्डर की दूसरी तरफ सिलाई कर लेंगे। इस टाइप से दूसरी साइड भी हम इसको अटैच कर लेंगे। ये हमने स्लीव अटैच कर ली। सेम ऐसे ही हम दूसरे साइड की स्लीव भी अटैच कर लेंगे। इसके जो हमने स्लीव अटैच की थी इसके ऊपर हम एक टॉप सिन मशीन और लगा लेंगे। इसको जो हमारा टॉप है उसकी साइड इसका अंदर जो सिलाई लगाई है उसको करके, क्योंकि Jorjet पतला रहता है तो उसमें से वो दिखता है कपड़ा, तो हम उसको अंदर की तरफ करके एक प्रेस मशीन लगा लेंगे। लगा के दिखाती हूँ मैं आपको। इसको हम अंदर की तरफ खींचते हुए और प्रेस मशीन लगा देंगे। इस टाइप से ये हमारी स्लीव अटैच कर ली है हमने। देखिए हम सेम ऐसे ही दूसरी स्लीव भी अटैच कर लेंगे। ये हमने सेम ऐसे ही हम इस साइड की स्लीव भी अटैच कर लेंगे। ये हमने दूसरी साइड की स्लीव भी अटैच कर ली है। जो हमारा पट्टी से एक्स्ट्रा कपड़ा बच, बचा है उसको हम कट कर दे रहे हैं। ये देखिए हम जो इसका बॉटम पार्ट है नीचे की तरफ Jorjet और कॉटन, उसको हम पतली पतली फोल्ड कर लेंगे। उसको दोनों Jorjet, दोनों पार्ट के Jorjet और कॉटन को हम इस टाइप से पतला पतला फोल्ड कर लेंगे।
जैसे हम Jorjet को फोल्ड कर, करके सिलाई कर कर रहे हैं, ऐसे ही हम कॉटन में भी सिलाई कर लेंगे। इसको Jorjet को आराम से सिलाई करें इसमें, क्योंकि ये जल, बहुत जल्दी इसमें सल टाइप से आ जाती हैं। तो इसको आराम से आप बिल्कुल पतला पतला फोल्ड करके इसमें सिलाई करें। इसी टाइप से हम अपने कॉटन और Jorjet के चारों पार्ट को इस टाइप से हमने फोल्ड कर लिया है। ये देखिए आप, कॉटन को और Jorjet को। हम इसके दोनों पार्ट को स्लीव से ज्वाइन करेंगे, जैसे हम kurti को ज्वाइन करते हैं उसी टाइप से हम इसको स्लीव से ज्वाइन करना चालू करेंगे और लास्ट तक इसमें सिलाई करते जाएंगे। जो हमने एक इंच की लूजिंग ली थी, डेढ़ इंच की सॉरी, तो इसी टाइप से हम एक इंच पर मार, मार्क करके और इसको सीधा लास्ट तक जॉइंट करते जाएंगे। हमें जो हमारे चार पार्ट जो दो Jorjet के दो कॉटन के हो गए हैं, तो उनको चारों को एक साथ पकड़ के हमें सिलाई करनी है कि बीच में कोई पार्ट छूटे नहीं या फिर वो इधर उधर कपड़ा ना हो जाए जिससे फिटिंग अच्छी ना आए। तो हम चारों पार्ट को एक साथ पकड़ के आराम से सिलाई करते जाएंगे। लास्ट तक हमें सिलाई करनी है इस टाइप से। ऐसे हम दूसरी तरफ भी जॉइंट कर लेंगे। ये हमने इस टाइप से इसके दोनों पार्ट जॉइंट कर लिए हैं। देखिए ये इसका फाइनल लुक हम आपको दिखाते हैं। ये हमारा Top रेडी है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.